हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका एक नई वीडियो में। तो इस वीडियो में हम बात करेंगे दस रुपये के डेफिनेटिव सीरीज़ Coins की, जिसको हम यूनिटी इन डाइवर्सिटी भी बोलते हैं। ये तीन ईयर में मिंट हुए कॉइन है, 2005, 2006 और 2007। इसको हम बाई मेटल Coins भी बोलते हैं। जैसा कि आप देख पा रहे हैं, ये इसमें एक इनर रिंग है और एक आउटर रिंग है। ठीक है जी, जूम करके दिखा देता हूँ। ये इसका मिंट है, नोएडा मिंट में ये बने हुए हैं। तो इसका जो इंटरनल रिंग है वो कॉपर निकल का है और इसका जो बाहरी रिंग है वो एल्यूमिनियम ब्रॉन्ज का है, तो इसलिए इसको बोलते हैं बाई मेटल कॉइन। इससे पहले दस रुपये के CommemorativeCoins इशू हुए थे जो जर्नल सर्कुलेशन में इशू हुए थे। सबसे पहला कॉइन था उसमें दस रुपये का महात्मा गांधी का कॉइन। ये सिल्वर मेटल के Coins थे जो जर्नल सर्कुलेशन के लिए इशू हुए थे। इससे हम ले दे के व्यापार कर सकते थे। तो जैसे कि अब यूएनसी या प्रूफ सेट आते हैं, वो सर्कुलेशन में नहीं आते, वो जस्ट फॉर कलेक्शन आते हैं। तो ये पहले ऐसे दस रुपये कॉइन थे जो सर्कुलेशन में आए थे। और ये दूसरा कॉइन आया था सर्कुलेशन में ट्वेंटी फिफ्थ इंडिपेंडेंस एनिवर्सरी। और तीसरा कॉइन आप जैसे आप वीडियो में देख पा रहे हैं स्क्रीन में, फूड फॉर ऑल। ये तीन Coins थे जो सर्कुलेशन में आए थे सिल्वर। और तब से लेके अब तक जो इशू हुआ है वो इंडिया का पहला दस रुपये का कॉइन है जो 2005 में इशू हुआ था। तो अब बात कर लेते हैं इनके प्राइस की। तो इनका प्राइस कुछ इस तरह है। 2005 का जो कॉइन है वो रेयर माना जाता है इनमें तीनों Coins में से, क्योंकि 2005 में मिंटिंग इसकी बहुत कम हुई है। तो इसका प्राइस जो है आज की डेट में यूएनसी कंडीशन में जो है वो अप्रॉक्सीमेट 800 से 900 रुपये है 2005। अगर आपके पास भी ऐसा कॉइन है तो आप भी 800 से 900 रुपये उसके मतलब मिल सकते हैं आपको उसके। और नेक्स्ट 2006 का है, ये कॉमन है, इसकी मिंटिंग बहुत ज़्यादा हुई थी। ये आपको 100 से 150 रुपये यूएनसी कंडीशन में मिल जाएगा। नॉर्मल कंडीशन 40-50 रुपये में मिल जाएगा। और ये है 2007, ये भी कम बना हुआ है, ये आपको 150 से 200 रुपये का यूएनसी कंडीशन में मिल जाएगा। और सर्कुलेशन कंडीशन में वही आपको 40 से 50 रुपये का मिल जाएगा। नेक्स्ट उसके बाद Coins इशू हुए थे दस रुपये के, जैसे आपको देखे होंगे मार्केट में भी काफ़ी मिल जाते हैं ये। इसको रेज कॉइन भी बोलते हैं, ये जो रेज बनी होती हैं। ये 2008 से लेकर 2019 तक रिलीज़ हुए थे। उसके बाद नेक्स्ट कॉइन रिलीज़ हुआ था ये, जिसमें फर्स्ट टाइम इंडिया का सिंबल, करेंसी सिंबल यूज़ किया गया था। ये देखिए, आपको जूम करके बता देता हूँ। ये, ये पहली बार इंटरनेशनल लेवल पर जो इंडिया के रुपए को पहचान मिली थी, ये उसका सिंबल है जो इस कॉइन पे बनाया था। ये दो ईयर्स में बना हुआ है, 2019, 19 और 2020 में।
ये इसकी अदर साइड है। तो उसके बाद जैसा अभी रिसेंटली बना है कॉइन 75 इयर्स आज़ादी का अमृत महोत्सव, ये तो अभी सबने आपने देखा ही होगा, ये भी सर्कुलेशन में आ जाएगा। ये 2021 और 2022 में बना हुआ है, नोएडा मिंट का कॉइन है ये, ये भी सर्कुलेशन में है, आ जाएगा। तो आज के लिए इतना ही फ्रेंड्स। तो आपको गिव अवे की वीडियो का लिंक आ रहा होगा आपकी स्क्रीन पे, आप वहाँ पे जाइए, उसको ज़रूर चेक कीजिए। आपको जैसे पता है गिव अवे चल रहा है, छः Coins का गिव अवे है, तो आप वहाँ उसको क्लिक करिए, उस पर कमेंट कीजिए और हो सकते हैं आप भी लकी हों और आपको भी कॉइन मिल सकें। तो आज की वीडियो यहीं ख़त्म करते हैं, तब तक के लिए धन्यवाद।